Good evening friends. Today we are on the fourth part of DOSHBHEDIYA and the last part of 12 chapter Ashtanga Hridaya Sutra Sthan, बारहवां अध्याय। तीसरे पार्ट में जब हमने आखिर में रोगी के बार बार परीक्षण के बारे में जानने का प्रयास किया था कि हम बार बार परीक्षण क्यों करना चाहिए, उसमें ये जो दृष्टि से जो अभ्यास बार बार जो अभ्यास किया जाता है उससे आप डायग्नोसिस और प्रोग्नोसिस इन दोनों को बनाने में स्वतंत्र रूप से निर्बाध अपने निर्णय लेने में कामयाब रहते हैं। उससे आगे शुरू किया जाए तो व्याधि के तीन भेद और उत्पत्ति के कारण के बारे में बात की गई। रोग तीन प्रकार के होते हैं, जो दृष्ट कर्मज, अदृष्ट कर्मज और दृष्ट अदृष्ट कर्मज। दृष्ट कर्मज उन्हें कहा जाता है जिसमें हम रोग के कारण के बारे में जानते हैं कि इसमें ज्वर के या प्रमेह के या कुष्ठ के या रक्त पित्त के कारणों का हमें ज्ञान हो तो उसे दृष्ट कर्मज कहा जाता है। अदृष्ट कर्मज उसे कहा जाता है जो पूर्व जन्म में जो कर्म किए गए या अशुभ कर्म जो किए गए उनसे उत्पन्न होने वाले रोगों को अदृष्ट कर्मज कहा जाता है। उसके बाद है दृष्ट अदृष्ट कर्मज। इन दोनों के मिश्रित पूर्व जन्म के कर्म भी और इस जन्म में किए हुए रोग के कारण भी दोनों जब आपस में मिलकर रोग को उत्पन्न करते हैं तो उसे दृष्ट अदृष्ट कर्मज कहा जाता है। दृष्ट कर्मज रोग निदान के अनुसार दोषों के लक्षणों वाले होते हैं, जैसे कफवर्धक आहार का अधिक मात्रा में सेवन किया गया तो कफज व्याधि का उत्पन्न हो जाना, या पित्तात्मक गुणों का अधिक सेवन किया गया पैत्तिक व्याधि का उत्पन्न हो जाना। उसके बाद है कर्मजन्य रोग, कारण बिना ही उत्पन्न होना, मतलब पूर्व जन्म में कोई बुरा कर्म किया और इस जन्म में बिना ही कारण कोई रोग उत्पन्न हो जाए उसे कर्मजन्य रोग कहते हैं। फिर है दोष कर्मज रोग। दोष कर्मज जिसमें दोष भी संलिप्त रहता है और पूर्व जन्म में किए बुरे कर्म भी आगे आते हैं। अब इनकी चिकित्सा कैसे बतलाई गई? दोषजन्य जो रोग होते हैं, जैसे कोई कफज गुणों के अधिक मात्रा में सेवन करने से कोई व्याधि उत्पन्न हुई तो उसमें उसके विपरीत गुणों वाली औषध देने से उसमें शांति हो जाती है। जैसे वात गुणों वाली कोई औषध दी जाए तो उससे उसमें शांति आ जाती है। कर्मजन्य रोग की चिकित्सा कर्म के क्षय से स्वयं ही शांत हो जाती है। दोष और कर्मजन्य रोग दोष और कर्म दोनों के क्षय होने से स्वयं शांत हो जाती है। यहाँ पे पूर्व जन्म में जो किए हुए कर्म हैं, जब उनका फल इस दैव जिसको कहा गया है और उसे अपने प्रेजेंट वाले जन्म में उन कर्मों का जब नाश स्वयं से हो जाता है पूर्व कर्मों का, तो रोग भी अपने से स्वयं शांत हो जाया करते हैं। इसमें जब कर्मज व्याधि को माना जाए, it includes diseases that originate due to bad deeds of the past life और ऑफ प्रेजेंट लाइफ और of both past and present life. Usually the cause of such disease is not clearly known. जो दोषज व्याधि रहती है, disease which arise from specific causes which lead to dosh increase and then to decrease disease manifestations. And then we talk about the two kinds of diseases and treatment. प्रकारांतर से व्याधि के दो भेद बतलाए गए हैं। रोग स्वतंत्र और परतंत्र भेद से दो प्रकार का रहता है। स्वतंत्र रोग जिनको कहते हैं जो इंडिपेंडेंट है, have their own specific causes, comforting methods and clearly manifested features. Uh, just we uh, talk about the परतंत्र रोग, जिन रोगों की उत्पत्ति और शांति उनके अपने हेतु और उसके शास्त्रोक्त शमन के द्वारा होती है, वे स्वतंत्र रोग होते हैं। मीन्स स्पेसिफिक कॉज है उसका, उसी कारण से वह रोग उत्पन्न होगा। कंफर्टिंग मेथड्स, वो अपने शास्त्रोक्त जो उसमें चिकित्सा लिखी उसी से उसे शांत होना है। और जो शास्त्र में जो उसके लक्षण लिखे हुए हैं, क्लियरली मैनिफेस्टेटेड जो फीचर्स हैं, वह भी उसके अंदर दिखाई देते हैं, उसे स्वतंत्र रोग कहा गया है। नेक्स्ट है परतंत्र रोग। परतंत्र रोग वो होता है जो secondary disease, associated disease, those which do not have their own specific cause, मतलब एक तरह से उपद्रव स्वरूप जिसको या पूर्वज स्वरूप जिसको बोला गया है। जैसे इनमें रोग के लक्षण स्पष्ट रहते हैं। इससे विपरीत जिनमें उत्पत्ति और शांति अपने हेतु के अनुसार न हो और लक्षण भी स्पष्ट न हो। इसमें आप ध्यान से देखेंगे, उत्पत्ति और शांति अपने हेतु के अनुसार न हो, अर्थात कफज व्याधि अगर कोई है और उसका चिकित्सा उसकी यदि वातज गुणों से युक्त किसी औषध द्वारा की जाए और रोग ठीक ना हो तो वह परतंत्र व्याधि है। जब इसके लक्षण स्पष्ट नहीं होते तो इसे परतंत्र रोग कहते हैं। इस प्रकार रोग की भांति वात आदि दोषों को भी स्वतंत्र या परतंत्र हमें जानना चाहिए। प्रत्येक विकार में वैद्य का क्या कर्तव्य है? प्रत्येक विकार में वैद्य कुपित हुए वात पित्त कफ को वैद्य सावधानी से स्वतंत्र और परतंत्र दृष्टि से उसे पहचाने कि यह रोग स्वतंत्र है या परतंत्र। परतंत्र का अर्थ ये भी है कि जो स्वतंत्र व्याधि है उसी से तो कोई नहीं उत्पन्न हुआ है। परतंत्र व्याधि की शांति का उपाय, परतंत्र रोगों की स्वतंत्र रोगों के शांत होने पर शांति हो जाती है। मतलब जैसे कोई पैतिक व्याधि से कोई उपद्रव स्वरूप कोई और कफज व्याधि या वातज व्याधि उत्पन्न हो जाए तो उसमें जब पैतिक व्याधि जो स्वतंत्र है वह जब शांत हो जाएगी तो उससे परतंत्र व्याधियां भी स्वयं से शांत हो जाएंगी। आचार्य ने कहा भी है, परतंत्र रोगों की स्वतंत्र रोग के शांत होने पर शांति हो जाती है, और यदि वे शांत न हो तो पीछे से चिकित्सा में उनकी करनी चाहिए। यदि उपद्रव बलवान हो तो उसकी शीघ्रता से चिकित्सा करें। मतलब अगर कोई डिजीज़ है और उसमें कोई कॉम्प्लिकेशन के स्वरूप में कोई और भयानक डिजीज़ हो जाए तो हमें सर्वप्रथम उसकी चिकित्सा करनी चाहिए, क्योंकि वह उपद्रव रोग से पीड़ित शरीर में अतिशय पीड़ा करने वाला होता है। नामहीन रोग में वैद्य का कर्तव्य, रोग का नाम न ज्ञात होने पर, ये लाइन बहुत इम्पोर्टेंट है। बहुत से लोग हैं हमारे आसपास के जो दोष के अनुसार, पंच महाभूत के अनुसार, सप्त धातु के अनुसार और बहुत सारी पैथीज का अलग अलग जो हम देखते हैं, जहाँ पे रोग का नामकरण नहीं किया जाता लेकिन रोग की चिकित्सा की जाती है उसके लक्षण और दोषों के अनुसार। इसमें रोग का नाम ना ज्ञात होने पर वैद्य कभी भी शर्म का अनुभव ना करे, क्योंकि सब रोगों की संज्ञा से निश्चित स्थिति नहीं, मतलब आप सभी रोगों को नामकरण नहीं कर सकते हैं। चिकित्सा में मुख्य कारण वात आदि ही है। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि जिस प्रकार पंछी पूरा दिन उड़कर अपनी परछाई से दूर नहीं जा सकता है, उसी प्रकार हमारे रोग भी हमारे त्रिदोष से आगे बढ़कर नहीं जा सकते, इनके बगैर रोग की उत्पत्ति नहीं हो सकती है। जिस चिकित्सा में मुख्य कारण वात आदि हैं, न कि रोगों के नाम कारण हैं। आप इसको याद रखेंगे, बहुत इम्पोर्टेंट है।
रोगों के नामहीन होने के कारण तथा यथा विकार चिकित्सा। जैसा मैंने अभी पहले बताया कि आपको यह इसमें शर्म नहीं माननी चाहिए कि आप किसी रोग का नामकरण नहीं कर पाएँ, आपको उसके दोष के अनुसार उसकी चिकित्सा कर देनी चाहिए। वही दोष कारण की भिन्नता से कुपित होकर तथा भिन्न भिन्न स्थानों में पहुंचकर बहुत रोगों को उत्पन्न करता है। जब हमारा दोष विकृत हो जाता है तो मैंने आप लोगों को पीछे भी एक बताई थी, शाखा में, कोष्ठ में, बहिर्मार्ग में, मध्यम मार्ग में, इस प्रकार से दोष जब विकृत होता है तो अनेक स्थानों पर चला जाता है और जब ये अनेक स्थानों पर जाता है तो अनेक व्याधियों को उत्पन्न करता है। जैसे बाह्य कोष्ठ में रक्त है, ब्लड मसल्स हैं, बोन है, फैट है, बोन मैरो है और सेक्स रिलेटेड सिक्रीशंस हैं। स्किन कंटिन्यू द बाह्य रोग मार्ग, स्किन भी हमारा एक बाह्य रोग मार्ग। अंत में आमाशय है, पक्वाशय है, ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है जिसे महास्रोतस भी हम कहते हैं, या अंतः कोष्ठ है। और मध्यम कोष्ठ में हार्ट है, हेड है, यूरिनरी ब्लैडर है, अदर सच वाइटल ऑर्गन्स हैं, जॉइंट्स और बोन्स हैं, ब्लड वेसल्स हैं, टेंडन्स हैं, लिगामेंट्स हैं, नर्व्स हैं। इन सबको याद रखना बहुत ज़रूरी है कि जब दोष विकृत होता है तो वो अपना स्थान छोड़कर शरीर में भिन्न भिन्न स्थानों पर जाकर अनेक प्रकार के रोगों को उत्पन्न करता है। इसलिए रोग की प्रकृति वातज पित्तज कफज, अधिष्ठान भेद, अधिष्ठान किस अधिष्ठान कौन सी जगह पे विद्यमान है, भेद वातज पित्तज कफज भेदों से, ओ कारणों की भिन्नता को जानकर कि किस कारण से रोग उत्पन्न हुआ है, उनकी उसी अनुसार शीघ्र हमें चिकित्सा करनी चाहिए। वेद एक बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है। रोग की दशविध परीक्षा, very very important factors to observe in the patient. दुष्यम देशम बलम कालानलम प्रकृतिम वय सत्वम सातम्यम तथा आहारम अवस्थाश्च पृथक विधा। सूक्ष्म सूक्ष्म समीक्षयेषां दोष औषध निरूपणे यो वर्तते चिकित्सायां न स सकलति जातुचित। कहता है जब फिजिशियन माइन्यूटली जब पेशेंट को एग्जामिन करता है, उसको डिटरमाइन करता है, तो उसके दुष्य, दुष्य आप लोगों को जैसे रक्त है, मांस है, मेद है, मज्जा है, लसिका है, वात पित्त कफ है, आहार है, आहार रस है, ये अलग-अलग जब धातु और मल इसमें जब इन्वॉल्व होते हैं दुष्य में। फिर उसके बाद देश, जांगल है, अनूप है, साधारण है। The area of the body which disease is manifested, the living place of the patient, बल, स्ट्रेंथ ऑफ द पेशेंट, आप बल के अनुसार देखेंगे कि भैया इसको विरेचन दे सकते हैं क्या, वमन दे सकते हैं क्या। अगर कोई बलवान व्यक्ति है तो वमन विरेचन दोनों करवा सकते हैं, और यदि कोई कृश और हीन बल वाला व्यक्ति है तो उसको दोनों ही काम नहीं करवाने हैं। काल, शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत, छह ऋतुएं हैं। इसमें वात, पित्त, कफ का संचय, प्रकोप, प्रशमन के बारे में हमने बात की, उन तीनों के काल के बारे में जानेंगे और रोगी की आयु के बारे में जानेंगे, बाल है, मध्य है, वृद्ध है, क्या है। अनल, जो उसकी डाइजेस्टिव पावर है, जो उसकी जठराग्नि है, उसको जानेंगे, मंद है, तीक्ष्ण है या सम है। प्रकृति, बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन कैसी, वातज, पित्तज, कफज। वह age of the patient and disease, समय कितना हो गया बीमारी को हुए। सत्व, mind, tolerance capacity of the patient. सातम्य, the food and activities to which the patient is accustomed to, जिस चीज़ों को खा के उसको आ, कोई परेशानी नहीं होती उसे सातम्य कहा, जो सुखपूर्वक आहार का सेवन कर रहा। आहार, फूड हैबिट्स, अवस्था, स्टेजेस ऑफ द डिजीज, इन सब का दोष और औषध का निर्णय करने से जब मनुष्य दुष्य, धातु मल, देश बल, काल, अग्नि, प्रकृति, वय, सत्व, सातम्य और आहार तथा रोग की भिन्न भिन्न अवस्थाओं की अति सूक्ष्म विवेचना करके चिकित्सा में प्रवृत्त हो। इन दसविध परीक्षा को करने के बाद ही हमें औषध का निर्णय करना चाहिए। वह कभी भी भूल नहीं करता है, जो दसविध परीक्षा करता है वो भूल नहीं करता है। उसके बाद गुरु तथा लघु रोग की परीक्षा। गुरु तथा लघु रोग में जब आप देखेंगे क्या कहता है आचार्य, मन और शरीर के बल के कारण गुरु व्याधि भी साधारण रोग के लक्षणों वाली दिखती है। जो लोग बलवान हैं, मन जिनका अपने संचालन में है, जिसने जितेंद्रिय जिसको कहा, जिसने अपने मन को जीत लिया है, शरीर के अंदर जो बल है, तो जो भयानक रोग भी हैं वो भी उस पुरुष के अंदर साधारण दिखाई देते हैं। और यदि मन और शरीर दोनों निर्बल हैं तो छोटा सा जुकाम भी बहुत बड़ा कैंसर दिखाई देता है। ठीक, क्या कहता है, मन और शरीर यदि निर्बल हैं तो अल्प व्याधि भी बड़े रोग के लक्षणों वाली दिखती है, इसलिए इनके विवेचन में सावधान रहना चाहिए। नेक्स्ट है कुवैद्य की भूल। वैद्य ना होते हुए भी अपने आप को वैद्य समझने वाले कुवैद्य होते हैं। वो क्या करते हैं कि बड़ी व्याधि देखेंगे और ट्रीटमेंट उसका हल्का करेंगे, छोटी व्याधि देखेंगे ट्रीटमेंट बहुत बड़ा करेंगे। जहाँ वमन विरेचन की आवश्यकता है वहाँ केवल वो औषध दे के उसको पेशेंट को भेज देंगे। और जहाँ पे केवल मात्र छोटी सी औषध की आवश्यकता है, वहाँ पे उसको पेशेंट को शोधन, संशमन सब उसको करवाया जाएगा। वैद्य ना होते हुए भी अपने आप को वैद्य कहने वाले गुरु व्याधि को लघु व्याधि मानकर थोड़ा दोष निश्चय करके पथ्य के विषय में विपरीत निश्चय कर बैठते हैं। गुरु लघु रोग में विपरीत मात्रा से हानि। गुरु व्याधि में वो क्या करेंगे? मात्रा में थोड़ा अल्प वीर्य संशोधन के कारण रोगों को और भी अधिक बढ़ा देंगे। और लघु व्याधि में विपरीत शोधन केवल मलों को ही नष्ट करता, अपितु शरीर को भी नष्ट कर देता है। जहाँ पे संशोधन की आवश्यकता ही नहीं है, वहाँ पे संशोधन दोगे तो वहाँ पे रोगी का नाश होना ही होना है। रोग मात्रा निर्णय में सावधानी की आवश्यकता, इसलिए आयुर्वेद के पठन अवबोधन में तत्पर वैद्य सदैव संपूर्ण दुष्य आदि की सब प्रकार से विवेचना, मतलब दुष्य, देश, बल, काल, अग्नि, प्रकृति, भय, सत्व, सात्म्य और आहार, उसके अलावा स्वतंत्र परतंत्र व्याधि, स्वतंत्र परतंत्र दोष, और उसके अलावा वात पित्त कफ के स्थान, गुण, कर्म, इन सब का अच्छे से पालन, अच्छे से अभ्यास करे तो वह आचार्य अपने कार्य में कभी भी असावधानीवश बुरा कार्य नहीं करता है। दोष के भेद, इसके आगे दोषों की वृद्धि और क्षय के भेद कहेंगे। प्रत्येक के पृथक पृथक भेद हैं। तिरसठ भेद बतलाए गए। एक दोष वात पित्त कफ तीन भेद, दो दोष द्वंद्वज तीन भेद, एक अतिवृद्ध दूसरे अल्पवृद्ध, इस भेद से छह भेद, त्रिदोष समप्रमाण से एक साथ बढ़े हुए एक, दो दोष अधिक वृद्ध एक वृद्ध, ऐसे दो भेद, वात वृद्ध पित्त वृद्ध और कफ वृद्ध, ऐसे तीन भेद, और वृद्धतम वृद्धतर, इस भेद से छह भेद, इस प्रकार पच्चीस। जैसे ये वृद्धतर वृद्धतम है बेटा, वैसे ही क्षीणतर और क्षीणतम भेद भी बतलाए गए। इस प्रकार पच्चीस और पच्चीस ये दोनों मिलकर पचास भेद बनते हैं। क्षय वृद्धि और समता के यदि भेदों को काउंट किया जाए तो पचास प्लस छः जो वात वृद्ध, पित्त वृद्धि, कफ वृद्धि, वात पित्त वात कफ और पित्त कफ जो संयोग से जो बनाए गए छः वो छप्पन, एक दोष का क्षय और दो दोष की वृद्धि से तीन, इसके विपरीत एक दोष की वृद्धि और दो दोषों के क्षय से तीन, छप्पन और छः बासठ, इस प्रकार बासठ भेद। तिरसठवा भेद वात पित्त कफ की समानता होने पर स्वास्थ्य को बतलाया गया है।
रस रक्त आदि संसर्ग से तथा क्षय समता वृद्धि के भेदों से एवं तरतम के संयोग से अगणित दोषों को उनके अपने अपने लक्षणों से दत्त चित्त होकर तन्मय बनकर जानना चाहिए। आचार्य कहते हैं with the association of the रस रक्त the level of increase and decrease of dosh there can be innumerable permutations and combinations. ये जो बासठ तिरसठ भेद बताए गए ये तो हमने जान लिए, लेकिन आचार्य कहता है कि अनन्यूमरेबल मतलब अनकाउंटेबल कॉम्बिनेशंस हैं। The physician should understand them by their features, sign and symptoms with an attentive mind. इस प्रकार the sixty third is the condition where all the doshas are in equilibrium, मतलब सब तीनों सम रहते हैं, which is called as the state of health. धन्यवाद। Stay home, be safe. Twelfth chapter आपका अष्टांग हृदय का आज समाप्त होता है। नेक्स्ट क्लास में आपको थर्टींथ चैप्टर की ओर लेके जाएंगे। Thank you so much.